नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका sankalp maths के यूट्यूब चैनल पर। सबसे पहले तो आप सबको swatantrata diwas की शुभकामनाएं। आप सबको पता ही है कि हमारा देश azadi ka amrit mahotsava मना रहा है, क्योंकि हम लोगों ने आज़ादी के 75 वर्ष पूरे कर लिए हैं। इस 15 अगस्त 2022 को सरकार द्वारा har ghar tiranga कैंपेन चलाया गया है, जिसके तहत सभी नागरिकों को ससम्मान अपने घर पे तिरंगा फहराना है। उसके लिए तारीख निर्धारित की गई है 13 से 15 अगस्त। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि azadi ka amrit mahotsava क्या है, क्या इसका उद्देश्य है और har ghar tiranga से संबंधित अब ये कैंपेन चलाया गया है तो इसके, इसमें जो हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है उसका इतिहास क्या रहा, कैसे बना हमारा राष्ट्रीय ध्वज, किसने इसका निर्माण किया, जो ये आज के टाइम पे हम राष्ट्रीय ध्वज देख रहे हैं क्या पहले भी ऐसा ही था या कुछ बदलाव किए गए, ये सारी चीज़ें जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए हमारे साथ में लास्ट तक। तो सबसे पहले देखते हैं azadi ka amrit mahotsava। जो azadi ka amrit mahotsava जो है वो 15 अगस्त 2022 से 75 हफ्ते पहले ही प्रारंभ कर दिया गया था, 12 मार्च 2021 को। यह हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा गुजरात के साबरमती से स्टार्ट किया गया। 12 मार्च ही क्यों चुनी गई ये तारीख? क्योंकि 12 मार्च को महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च निकाला गया था साबरमती आश्रम से। इसके तहत आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत जो ये पूरे 75 हफ्ते हैं, इसमें पूरे देश में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। और यह कब तक चलेगा? 15 अगस्त 2023 तक, मतलब अगले वर्ष 15 अगस्त तक चलेगा। azadi ka amrit mahotsava में प्रदर्शनियां आयोजित की जाएंगी, जिसमें असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, जो हमारे देश के आज़ादी में जो जो आंदोलन किए गए और जो जो नेता हैं हमारे जिन्होंने संघर्ष किया आज़ादी दिलाने में, जैसे महात्मा गांधी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस और जो नेता रहे हैं, वो सब ने कैसे कैसे क्या क्या संघर्ष किया है, उससे संबंधित मुख्य स्थलों को, मुख्य बातों को दिखाया जाएगा। और देश के लोगों को, देश के युवा जो हैं, बच्चे हैं, उन सबको जो हमारे इन योद्धा हैं उनके बारे में ये सब जानकारी दी जाएगी। इसके बाद में हम लोग देख लेते हैं जो ये har ghar tiranga कैंपेन चलाया गया है, इसका उद्देश्य क्या है। इसका उद्देश्य कि प्रत्येक नागरिक के मन में राष्ट्रप्रेम की भावना जाग-, को जगाना और स्वतंत्रता के प्रतीकों के प्रति सबके मन में सम्मान और भाव जगाना। अब हम लोग देखते हैं जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है उसका इतिहास। सबसे पहले जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज 1906 में फहराया गया कलकत्ता के ग्रीन पार्क में। वो इस तरीके का नहीं दिखता था जिस तरीके का हमारा आज के समय राष्ट्रीय ध्वज है। उसका हमने फ़ोटो डाला है इसमें, आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तीन कलर थे, सबसे ऊपर हरा, फिर पीला, फिर लाल, बीच में वंदे मातरम लिखा हुआ करता था, ऊपर कमल और नीचे आधा चांद और इधर सूरज, ठीक है। तो ये हमारा सबसे पहला ध्वज था, राष्ट्रीय ध्वज, जो 1906 में कलकत्ता के ग्रीन पार्क में फहराया गया। उसके बाद में अगले वर्ष 1907 में जो मैडम भीकाजी कामा हैं, उन्होंने जर्मनी में विदेशी भूमि पर पहला राष्ट्रीय ध्वज फहराया, पहला जो भारतीय ध्वज था उसको फहराया। वो कुछ इस प्रकार का दिखता था। उसके बाद में 1917 में डॉक्टर एन्नी बेसेंट और लोकमान्य तिलक द्वारा होम रूल लीग आंदोलन चलाए गए। उसके लिए एक नए झंडे को उन्होंने अपनाया। इसमें देखो कई सारी पट्टियां लगी लगी होती थी, हरी और लाल, क्षैतिज पट्टियों को मिलाकर बनाया गया था। इसमें सप्तऋषि विन्यास के सात सितारे बनाए गए थे, जैसे सप्तऋषि होते हैं उस तरीके से सात तारे बनाए गए थे। ये ऐसा कुछ, इसमें लाल हरी पट्टियां, एक ये तारे जो सप्तऋषि के जो विन्यास जैसे सप्तऋषि का होता है, जैसे डिजाइन जो सप्तऋषि का होता है वैसे ही डिजाइन के तारे बनाए गए, और एक इधर चंद्राकार और ऊपर एक तारा। फिर उसके बाद में 1921 में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा चलाया बनाया गया एक राष्ट्रीय ध्वज। इस ध्वज में लाल और हरे रंग रंग के साथ सफ़ेद रंग भी शामिल किया गया। इस ध्वज के सेंटर में चरखा रखा गया, लेकिन इसका सीक्वेंस कुछ अलग था। देखिए, सबसे ऊपर सफ़ेद रंग, फिर हरा, फिर उसके बाद लाल, और इसी के बीच में चरखा बना दिया गया। ठीक है, चरखे का रंग कैसा रखा गया? गहरा नीला। इसके बाद में 1931 में कांग्रेस की समिति हुई कराची में। पिंगली वेंकैया, जिन्होंने हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है उसको प्रस्तावित किया था, उनके द्वारा ही हमारा राष्ट्रीय ध्वज जो है आज के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज को प्रस्तावित किया गया। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अपनाया गया उन कब? 1931 में। ध्वज के लाल रंग को केसरी रंग से बदल दिया गया। ऊपर जो लाल रंग था, पहले लाल रंग रखा गया था, उसको केसरी केसरी रंग से बदल दिया गया। इसमें कोई धार्मिक व्याख्या नहीं रखी गई कि नहीं ये हिंदू का धर्म कलर है, ये मुस्लिम का कलर है। जो ध्वज का शीर्ष कलर केसरी रंग था वो ताकत और साहस का प्रतीक हुआ करता था, और सफ़ेद रंग तो आपको पता ही है शांति का प्रतीक होता है, सच्चाई का प्रतीक होता है। और वहीं नीचे जो हरा रंग होता है वो भूमि की की उर्वरकता, वृद्धि और शुभता का प्रतीक होता है। ये जो ध्वज है ये था जो हमारा 1931 में अपनाया गया। लास्ट में संविधान सभा द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपना लिया गया। इसमें गहरे केसरिया रंग को ऊपर रखा गया, फिर बीच में सफ़ेद और नीचे गहरा हरा। बीच में चरखे चक्र से प्रतिस्थापित कर दिया गया। नीले रंग का चक्र होता है जिस जो अशोक के सारनाथ में जो सिंह स्तंभ है उस चक्र को अपना लिया गया।
ये हमारा फाइनली राष्ट्रीय ध्वज बन करके आ गया। तो ये था हमारे ध्वज का इतिहास। अब हम लोग देख लेते हैं जो नए नियम। पहले नियम ये था हमारे ध्वज को फहराने का कि सुबह आप फहराएंगे उसको और उसके बाद में शाम को उसको उतारना पड़ेगा। लेकिन अब जो नया नियम है उसमें आप रात में भी ध्वज है जो फहरा सकते हैं, शाम को उतारने की ज़रूरत नहीं है। पहले पॉलिस्टर और मशीन से जो बने हुए ध्वज होते थे उनको फहराने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन 2021 में दिसंबर में इसकी अनुमति दे दी गई कि आप कैसा भी ध्वज हो आप फहरा सकते हैं। तिरंगे का निर्माण देखिए, जो पिंगली वेंकैया थे इन्होंने किया था 1921 में। पिंगली वेंकैया ने 1916 से 21 तक तकरीबन 30 देशों का राष्ट्रीय ध्वज का अध्ययन किया। उसके बाद उन्होंने ये डिज़ाइन तैयार किया। उस समय के तिरंगे और आज के तिरंगे में थोड़ा सा फ़र्क है। तिरंगे में पहले लाल रंग हुआ करता था, जो अब बदल करके क्या हो गया है, गहरा केसरिया रंग। वहीं चरखे का चिन्ह जो पहले जिसमें जगह दी गई थी, जो महात्मा गांधी ने चरखे का चिन्ह वाला झंडा बनाया था, उसमें से चरखे का जो चिन्ह लिया गया था उसकी जगह बदल करके अब कौन सा हो गया है, अशोक चक्र ने स्थान ले लिया है। 1931 में एक प्रस्ताव जो पारित हुआ था कराची अधिवेशन में, उसके बाद लाल रंग को हटा करके क्या कर दिया गया था, केसरिया रंग कर दिया गया था। हमने देखा कि azadi ka amrit mahotsava क्या है, उसके बाद में har ghar tiranga कैंपेन के तहत उसका उद्देश्य क्या है। फिर हमने देखा राष्ट्रीय ध्वज का इतिहास 1906 में ग्रीन पार्क में फहराया गया। उसके बाद में 1907 में विदेश में भीखा मैडम भीकाजी कामा द्वारा जर्मनी में फहराया गया। फिर उसके बाद में 1917 में एन्नी बेसेंट और लोकमान्य तिलक द्वारा एक नया डिजाइन वाला ध्वज को अपनाया गया। वहीं 1921 में महात्मा गांधी ने एक नया ध्वज का निर्माण किया जिसमें चरखे को भी स्थान दिया। वहीं 1931 में कांग्रेस समिति द्वारा पिंगली वेंकैया द्वारा निर्मित ध्वज को अपना लिया गया और लास्ट में फाइनली 1947, 22 जुलाई 1947 को अपने ध्वज को अपनाया गया है, जो कि वर्तमान ध्वज है। तो इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों को कमेंट करके बताना है कैसी लगी ये वीडियो। वीडियो अगर पसंद आई है तो आप लोग लाइक कीजिए। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care.